हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरे पास देखिए आज आया है ये nine Y91i। तो इसमें एक दिक्कत है, थोड़ा लाइट प्रॉब्लम है, तो इसको मैं फ्लैशिंग करूँगा। तो मैं flash करके दिखाना चाहता हूँ क्योंकि ये पहले मुझे सॉफ्टवेयर करना है, उसके बाद हार्डवेयर। तो देखिए इसमें लाइट इतना ही आ रहा है, ये अंदर में तो चल जाता है काम, लेकिन तो बाहर में जाने से ना ये दिखाई नहीं देता है। तो इसके इस, इसको मैं अभी flash करके दिखाऊंगा बिल्कुल फ्री। आपको खाली बस एक पीसी चाहिए और एक टूल और एक Flash फाइल। वो कहाँ से मैंने डाउनलोड किया Flash फाइल को, वो भी आप लोगों को दिखाऊंगा। ये देखिए RepairMyMobile से मैंने डाउनलोड किया। पहले जो फाइल है उसको डाउनलोड करना है। इसका साइज़ है three G B, three G B. तो मैंने डाउनलोड कर लिया ऑलरेडी। तो मैं जाऊंगा मैं कंप्यूटर पे, और जाने के बाद Driver एंड टूल, यहाँ पे देखिए vivo flash tool. उसके बाद पहले आपको और एक टूल डाउनलोड करना है, MCT bypass tool. पहले इसको मैं रन करूँगा, यस कर दूँगा। इसको रन करने के बाद मैं जाऊँगा Flash टूल पे, ये टॉपअप काट दूंगा। उसके बाद जाऊंगा टूल पे, उसके बाद ये देखिए S P D flash tool. Flash tool आप जो, जो भी ले, Flash टूल ये होना चाहिए आपको। यस कर दूंगा। अब Flash टूल ऑन हो गया और MCD tool on हो गया। तो पहले ऑन MCD tool में मैं बाईपास करूंगा और इस पे देखिए चार्जिंग, चार्जिंग वेटिंग फॉर ब्रोम दिखा रहा है। तो मैं मोबाइल पे USB केबल लगाऊंगा और उसके बाद मोबाइल को मैं खाली बस रीस्टार्ट कर दूंगा। देखिए कैसे करता हूँ मैं। मैंने ये एक हाथ से मोबाइल पकड़ पकड़ के मैं कर रहा हूँ, तो थोड़ा दिक्कत आएगी क्योंकि मैं अकेला कर रहा हूँ, तो थोड़ा मैं पोस्ट कर लेता हूँ। देखिए मैंने USB कनेक्ट कर दिया, तो इस पर चार्जिंग शो हो रहा है। तो चार्जिंग शो हो जाने के बाद मैं इसको देखिए अभी हार्ड मतलब रिस्टार्ट कर दूंगा। ये जो रिस्टार्ट है ना, ये देखिए रिस्टार्ट कर दिया, इस पे रिस्टार्ट हो गया। और इस पे देखिए अभी, अभी देखिए इस पे कनेक्ट हो जाएगा। इस पे देखिएगा कनेक्ट हो जाएगा। अच्छा अच्छा इसमें एक प्रॉब्लम है, इसमें कनेक्ट नहीं होगा। कनेक्ट नहीं होगा तो अगर आप कनेक्ट नहीं होगा तो आपको स्विच ऑफ करके वॉल्यूम अप और डाउन बटन को प्रेस करना है, तब जाके ये कनेक्ट हो जाएगा। तो फिलहाल मैं मोबाइल ऑन होने देता हूँ।
हाँ, मोबाइल फिर से ऑन हो गया, कनेक्ट नहीं हुआ अभी तक उस पर। तो उसके बाद देखिए मोबाइल भी अभी मैंने बंद कर लिया, उससे तो नहीं हुआ रिस्टार्ट करने के बाद। तो मैं इस पर फिर से मैं बाईपास करूँगा और मोबाइल को मैं आप मतलब वॉल्यूम प्लस और माइनस को प्रेस करके मैं यूएसबी केबल इंसर्ट करूँगा। उसके बाद देखता हूँ ये कनेक्ट होता है या नहीं। देखिए कनेक्ट हो गया। कनेक्ट हो जाने के बाद इसमें देखिए ऐसे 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 रीडिंग आएगा और इसमें देखिए कोड कोड वगैरह आ गया। तो मोबाइल फ़िलहाल ऐसे स्विच ऑफ है। तो मैं टूल पे जाती हूँ, उसको ऐसे रहने देना है, ऐसे रहने देना है, इसको ऐसे रहने देना है और टूल पे जाना है। टूल पे जाके आपने जहाँ स्केटर फाइल डाउनलोड किए थे, मतलब Flash File को डाउनलोड किए थे, वो फाइल इधर दे देना है। तो मेरे वाला ये इधर है, मैं ये स्केटर स्केटर वाला फाइल को मैं इस पे दे दूँगा। ये लोडिंग हो गया और एक काम इस पे करना है, जो ये कोस्ट कोस्ट वाला जो ये टिक है इसको हटा देना है और ऊपर में ये वाला टिक को भी हटाना है। उसके बाद मुझे स्टार्ट करना है, डाउनलोड पे क्लिक करना है। तो डाउनलोड पे क्लिक करने के साथ साथ देखिए इस पे, हाँ, ये देखिए अभी पूरा हो रहा है, अभी कुछ, कुछ भी एरर नहीं आएगा। तो आपको वेट करना है, थोड़ा टाइम लगेगा अभी, तो आपको वेट करना है। ऐसे तो वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा, तो मैं पोस्ट करके आप लोगों को दिखाना दिखाऊंगा लास्ट में। ये राइट हो जाता है, ये अभी और थोड़ा जाने देते हैं। तो मोबाइल तो ऐसे स्विच ऑफ रहेगा। इसका सी पी ओ नंबर है ये देखिए M T six seven six five. और इसमें देखिए वो जो एम टी सी टूल था, टूल, टूल था ना, वो अभी ऐसे है, तो ऐसे रहने देना है आपको, कुछ भी छेड़छाड़ नहीं करना है। ये जो थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है, ये सिस्टम वाला डाउनलोड flash बोल रहा है ना, ये थोड़ा टाइम लगता है। ये अभी डायरेक्ट ई एम से flash हो रहा है।
और हाँ, एक बात, आपको ये दोनों टूल गूगल से मिल जाएगा, ये गूगल से मिल जाएगा, आप गूगल से डाउनलोड कर लेना है, नहीं तो मैं वीडियो के नीचे दे दूंगा, आपका मर्जी, आप जहाँ से कीजिएगा। बिल्कुल फ्री है ये flash करना। मैंने तो इसमें flash कर रहा हूँ, इसमें डिस्प्ले का जो लाइट है ना वो थोड़ा कम है, इसलिए मैं flash कर, कर रहा हूँ। देखता हूँ ये flash से हो, होता है या नहीं। नहीं होने से हम, हमको दूसरा सोल्यूशन लेना पड़ेगा। तो लास्ट ये यूज़र डाटा है, इसको होने होने देते हैं। मैं एक हाथ से पकड़ के वीडियो कर रहा हूँ, इसलिए थोड़ा दिक्कत हो सकता है देखने में, लेकिन मैं जब जा जो देखा रहा हूँ कुछ भी इसमें मैंने फेक नहीं किया, जैसे था ऐसे ही दिखा दिया आप लोगों को। अभी राइट हो जाएगा, देखिए ये राइट हो गया। तो मुझे बस यूएसबी को यहाँ से हटाना है और मोबाइल ऑन करना है। देखिए इसका लाइट का प्रॉब्लम अभी तक नहीं गया, मुझे लग रहा है लाइट का प्रॉब्लम अभी तक नहीं गया। तो इसका सॉल्यूशन है हार्डवेयर, ये सॉफ्टवेयर का नहीं है, ये सॉफ्टवेयर करने पर नहीं हुआ तो हार्डवेयर से काम करना पड़ेगा। इसमें इसमें कोई लाइनिंग मिसिंग है डिस्प्ले का, तो ऑन होने देते हैं, देखते हैं फिर। ऐसे भी तो हो सकता है ऑटो ऑटो जो होता है ना वो इससे ऑटो अभी ऑटो में चला गया, इसलिए फुल ऑन होने देते हैं। और हाँ, इसमें देखिए ये पूरा flash ओके हो गया और मोबाइल भी ऑन हो रहा है। बात मैंने इसका Driver के लिए मैंने कुछ भी नहीं बोला, तो Driver के लिए आप लोगों को पता ही है, एम एम टी के Driver चाहिए, वो तो आप खुद कर लोगे, मुझे मुझे मालूम है, तो इसलिए मैं Driver का कुछ भी नहीं बोला। ऐसे भी आप लोग सॉफ्टवेयर करते हो तो Driver तो पीसी में होना चाहिए, आपको बस एक Driver इंस्टॉल कर लेना है पहले, और Driver के लिए मैं दूसरा अलग से वीडियो बनाऊंगा।
तो देखिए मोबाइल तो ऑन हो गया। ये देखिए अभी पावर थोड़ा कम है, पावर नहीं है इसमें। ये देखिए मोबाइल ऑन हो गया, पावर नहीं है। तो मैं सेटअप करता हूँ। ये देखिए मैंने नेक्स्ट नेक्स्ट कर दिया, उसके बाद एग्री। ये पूरा ऑन हो गया। आ, मेरा जितना प्रॉब्लम था मैं आप लोगों को दिखा दिया। ये देखिए मेरा प्रॉब्लम अभी तक ठीक नहीं हुआ, तो मुझे दूसरा मतलब हार्डवेयर दिखना पड़ेगा। तो यही दिखाना था आप लोगों को। देखिए सेटअप करके मैं नहीं दिखा रहा हूँ, ये तो कोई भी, मैं जब इस, इस, इस वाला मोबाइल पे आगे काम करूँगा तो उसको मैं वीडियो कर करके दिखाऊंगा। तो आज, आज के लिए इतना ही था।